हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel create wealth with Atul में। मैं हूं आपका दोस्त अतुल गोयल। आज हम बात करेंगे एशियन टाइल्स की, Asian granito के नाम से जिसको जाना जाता है। राइट इशू पहले भी आए थे, राइट इशू फिर आए इसके ऊपर, बट हम बात करेंगे सिर्फ technical पॉइंट ऑफ व्यू से कि स्टॉक कहां पर ट्रेड कर रहा है, क्योंकि सभी चीज़ें जो फैक्टर्ड इन होती हैं वो प्राइस के अंदर ही होती हैं। तो technical बैकग्राउंड के ऊपर हम बात करेंगे किस टाइप से शेयर जो है बिहेव कर रहा है। कुछ ट्रेंड लाइन्स हमने लगा रखी हैं, क्योंकि ट्रेंड लाइन्स क्या है इसके अंदर काफ़ी ड्रास्टिकली चेंज हो रही हैं। तो आप पहले देखेंगे कि इसी ट्रेंड लाइन के ऊपर जो स्टॉक है, वीकली चार्ट हमने यहाँ पर लगा रखा है। तो वीकली चार्ट के अंदर देखेंगे एक डाउन ट्रेंड के अंदर स्टॉक नजर आ रहा है और इसकी आरएसआई भी जो है 43.48 के आसपास के, यानी स्ट्रक्चर काफ़ी ज़्यादा वीक नजर आता है। आप देखेंगे पहले सबसे पहले इस वाली लाइन के ऊपर ये रेजिस्टेंस फेस किया करता था। आप देखिए यहाँ पर सबसे ऊपर की जो लाइन है इसके ऊपर ये रेजिस्टेंस फेस करता था। उसके बाद इसकी जो रेजिस्टेंस लाइन है ऊपर की, मतलब कि उसको ये टच करता हुआ नज़र आता था। बट अब यहाँ पर क्या है, काफ़ी टाइम से इस वाली लाइन तक ये पहुँच ही नहीं रहा है। इसकी रेजिस्टेंस लाइन जो है अब चेंज होती हुई नीचे की तरफ होती हुई नज़र आ रही है, यानी ये स्टॉक जो है एक नई रेजिस्टेंस लाइन के साथ ही अब काम कर रहा है और पहले के लेवल को भी टच नहीं कर पा रहा है। आप देखिए पहले की जो रेजिस्टेंस लाइन थी ये वाली लाइन थी और अब इसके नीचे की लाइन रेजिस्टेंस लाइन बन गई है, यानी 100 के लेवल को भी निकालना इसके लिए अब काफ़ी मुश्किल होता जा रहा है। जो ब्लैक वाली लाइन है ये काफ़ी स्ट्रॉन्ग जो लाइन है, पहले भी इसके ऊपर इसने काफ़ी बार जो है सपोर्ट लिया है, आप देख सकते हैं यहाँ पर, और अगेन यहीं पर सपोर्ट लेता हुआ नजर आया थोड़ी देर थोड़े दिन पहले भी। तो यहीं से इसने बाउंस बैक किया, बट अभी जो देख रहे हैं आप जो बीच की लाइन है उसको भी इसने ब्रेक कर दिया है। अब ये जो लाइन है <clears throat> बीच वाली लाइन, आप देखेंगे क्लियरली इन दो लाइंस के बीच में ये स्टॉक जो है ट्रेड कर रहा था काफ़ी टाइम से। अब इस वाली लाइन को इसने यहाँ पे ब्रेक कर दिया और नीचे वाली लाइन के लिए तैयारी कर रहा है कि यहाँ तक स्टॉक जो है आता हुआ नजर आ सकता है। अब इसमें खास बात क्या होती है, जब स्टॉक डाउन ट्रेंड के अंदर होता है, आप देखेंगे कि पहले इस जो ब्लैक लाइन है यहाँ पे जो लेवल्स थे, क्योंकि ये डाउन ट्रेंड के अंदर है तो लाइन सेम रहती है, बट जो लेवल्स होते हैं आप देखिए यहाँ पर 112-13 के आसपास के इस लाइन के लेवल्स थे। यहाँ पर देखिए इसको टच किया तो 87 के लेवल थे, अगेन इसी लाइन को टच किया तो 79 के आसपास के लेवल थे। तो अब जो लेवल्स इसके निकल के आएंगे, अगर इस लाइन को भी ये टच करता है तो और भी ज़्यादा डाउन लेवल्स निकल कर आएंगे। इस लाइन को ये ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है, आप देखेंगे डेली चार्ट के ऊपर भी तो इस लाइन को ये ऑलरेडी ब्रेक कर चुका है, उसके नीचे की क्लोजिंग आ चुकी है। तो पहला लेवल जो इसका बनकर आता है वो है नीचे के लेवल पे 79 पे आपको नजर रखना जरूरी है। देन 76 और 71, ये तीन लेवल्स 79, 76 और 71, ये तीन लेवल्स काफ़ी अहम लेवल हैं। और 71 का लेवल अगर ये तोड़ता है यहाँ पर, अगर इसके नीचे ही क्लोजिंग देता है तो ये स्टॉक जो है काफ़ी ज़्यादा नीचे जा सकता है और काफ़ी ज़्यादा वीक हो जाएगा। 71 का मतलब है, तोड़ने का मतलब है इस वाली लाइन को टच करना, अगर इसको ये ब्रेक करता है। आप देखेंगे पहले भी इन्हीं लाइंस के आसपास स्टॉक जो है आया है और यहीं से जो है सपोर्ट लिया है। जो नीचे की सबसे नीचे की ग्रीन लाइन आप देख रहे हो, मतलब कि स्टॉक जो है ऑलमोस्ट 50 के लेवल तक भी जाता हुआ नजर आ सकता है। तो अगर ब्लैक लाइन को ये होल्ड नहीं करता, यानी 71 के लेवल को ये होल्ड नहीं करता है, तो स्टॉक जो है ऑलमोस्ट इस वाली लाइन के आसपास आता हुआ नजर आएगा, जो कि लाइन बनती है ऑलमोस्ट 50 से भी नीचे की। तो इन लेवल्स के ऊपर आपको नजर रखना। अगर सेवेंटी वन का लेवल जो ब्रेक कर देता है तो बिल्कुल आपको इसके अंदर से निकलना होगा। तो सबसे पहला लेवल जो होगा नीचे का सेवेंटी नाइन, सेवेंटी सिक्स और seventy one, seventy one final level होगा। अगर उसको भी ये ब्रेक करता है किसी भी कंडीशन के अंदर तो स्टॉक बहुत ज़्यादा वीक होता हुआ नजर आएगा। ऊपर के लेवल्स के लिए इसको 89 तक ये बाउंस बैक कर सकता है। 89 पे बाउंस बैक करने के बाद 96, 99 तक जा सकता है, बट 100 को निकालना इसके लिए अभी काफ़ी चैलेंजिंग होता हुआ नजर आ रहा है। तो कोई भी बाउंस बैक मिले तो इसके अंदर से निकलने में ही समझदारी रहेगी। इन लेवल्स के ऊपर ट्रेड करना है ट्रेड कीजिए, बट इन्वेस्टमेंट का कोई भी नजरिया इसके अंदर मत बनाइए कि काफ़ी फॉल हो चुका है और इन्वेस्टमेंट कीजिए। अच्छी कंपनीज है उनके अंदर कीजिए, ट्रेडिंग करनी है ट्रेडिंग आप कर सकते हैं शॉर्ट टर्म के लिए, बट ये लाइन्स के ऊपर ही ट्रेड कीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।